नमस्कार दोस्तों, सभी टेट एवं शिक्षक भर्तियां जिनमें ctet आ जाएगी, अलग अलग राज्यों में टेट भर्तियां होती है, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड जो शिक्षक भर्तियां होती है, मेन थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती होती है, इन सभी के लिए संपूर्ण सीडीपी शिक्षा मनोविज्ञान और पेडागोजी इनसे जुड़े हुए हर टॉपिक के अनुसार जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं, विगत परीक्षाओं में पूछे गए हैं, वो क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं। और आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा अधिगम। दोस्तों अधिगम से जुड़े हुए आज की इस क्लास के अंदर आपको देखने को मिलेंगे पचहत्तर महत्वपूर्ण प्रश्न। एक बात कहता हूं, रट्टा मार लो इनका, क्या कर लो, रट्टा मार लो इन प्रश्नों का, इनसे बाहर एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलने वाला है। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। कम समय में ये पचहत्तर क्वेश्चन हम देखेंगे, आपका समय खराब नहीं करेंगे। इसके साथ आप सभी साथी मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। जो भी साथी जिस भी भर्ती की तैयारी कर रहा है, कमेंट करके इंस्टाग्राम पर मैसेज करके जरूर बताएं। पहला क्वेश्चन, अत्यंत निपुणतापूर्ण अधिगम पद्धति, अत्यंत निपुणतापूर्ण अधिगम पद्धति जिस पर बांडूरा तथा वाल्टर ने बल दिया, कौन सी थी वो? कौन सी थी? निरीक्षण युक्त अधिगम या अनुकरण। दोस्तों ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, सीखने का सूझ का सिद्धांत देन है। सूझ का सिद्धांत किन्होंने दिया था? गेस्टाल्टवादियों ने दिया था। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, माता पिता को अपनी संतान को बुद्धू, मूर्ख आदि नहीं कहना चाहिए, क्योंकि बच्चे उन शब्दों का दोहरान करेंगे, वे अपने में इन अवगुणों को ढूंढेंगे, उनमें अपशब्द भाषण की आदत पड़ेगी। तीनों सही है यहाँ पे, तो उपयुक्त सभी द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार है, सीखने के सीखने का सूझ के सिद्धांत में किस जानवर पर प्रयोग किया गया है? सूझ के सिद्धांत में किस जानवर पर? चिंपाजी पर दोस्तों, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, सीखने के लिए विषय का स्वरूप होना चाहिए कैसा? सरल से कठिन की ओर, सरल से कठिन की ओर दोस्तों, स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह, स्किनर ने क्रिया प्रसूत अधिगम प्रतिक्रिया को विशेष आधार देकर महान योगदान दिया। कब से? 1938 से दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्न में से कौन सा चिंतन की प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण है? चित्र, प्रतीक व चिन्ह, मांसपेशीय क्रियाएं या भाषाएं। सबसे कम महत्वपूर्ण है मांसपेशीय क्रियाएं, चिंतन की प्रक्रिया की बात हो रही है यहां पे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ है, स्थानांतरण के लिए आवश्यक होता है क्या?
स्थायी सीखना। क्या होता है? स्थायी सीखना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ है, शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत का प्रतिपादन रूसी शरीर शास्त्री आईपी पावलोव ने किस सन में किया? शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया था? 1904 के अंदर। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, थोरनडाइक ने तीन मुख्य नियम बताए, पांच गौण नियम बताए। तीन मुख्य नियम थे तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। ये तीनों मुख्य नियम है, तो उपयुक्त सभी द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कोहलर का अधिगम सिद्धांत निम्नलिखित नाम से जाना जाता है। कोहलर का अधिगम सिद्धांत यह रहा अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, ऑप्शन से सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, सीखना है एक क्या? परिवर्तन है, विकास है और अनुकूलन है, सभी सही है यहाँ पे, ऑप्शन द सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सीखने की गति निर्भर करती है किस पर? सीखने वालों की रुचि पर, सीखने वालों की जिज्ञासा पर, सीखने वाले की प्रेरणा पर, सभी पर निर्भर करती है, तो द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, पुनर्बलन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया किसने? पुनर्बलन का सिद्धांत दिया था हल ने दोस्तों, सही है ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, थोरनडाइक का अधिगम सिद्धांत निम्नलिखित नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? थोरनडाइक का अधिगम सिद्धांत जाना जाता है प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत, प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत के नाम से। क्वेश्चन सोलह, अधिगम का मुख्य चालक कहलाता है। अधिगम का मुख्य चालक होती है अभिप्रेरणा। क्या होती है? अभिप्रेरणा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शास्त्रीय अनुबंधन में सम्मिलित होते हैं क्या? एक उत्तेजक का दूसरे उत्तेजक से साहचर्य, ये रहा पहला ए ऑप्शन। शास्त्रीय अनुबंधन है उसके अंदर एक उत्तेजक का दूसरे उत्तेजक से साहचर्य शामिल है दोस्तों। क्वेश्चन अठारह है, गेस्टाल्ट का अर्थ क्या होता है? पूर्णाकार, संपूर्णाकार, समग्र के रूप में, ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन उन्नीस, जब पूर्व प्राप्त अनुभव समस्या को हल करने में सहायता होता है, सहायक होता है, वह है। कोई पुराना अनुभव है वो आगे आपको सहायता दे रहा, मतलब धनात्मक स्थानांतरण हो रहा है, वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन बीस, हम जो भी नया काम करते हैं उसे आत्मसात कर लेते हैं, यह संबंधित है किससे? आत्मीकरण के नियम से, ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सीखने का सिद्धांत आधारित है किस पर? प्रयत्न और भूल पर, प्रयत्न और भूल पर दोस्तों। क्वेश्चन बाईस, स्किनर ने स्किनर ने प्रयोग किए किस पर? चूहा पर। स्किनर ने चूहा पर प्रयोग किया था। क्वेश्चन तेईस है, पावलोव ने शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत में प्रयोग किया किस पर? कुत्ते पर दोस्तों। ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन चौबीस, सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? अधिगम स्थानांतरण कहलाता है। क्वेश्चन पच्चीस है, किसी के दूर से पुकारने पर शीघ्र उसके पास पहुंचते समय जो अधिगम होता है उसे कहा जाता है, उसको क्या कहते हैं? मौखिक साहचर्य अधिगम। कोई दूर से पुकारे और शीघ्र उसके पास पहुंचे यानी मौखिक साहचर्य अधिगम। क्वेश्चन छब्बीस, व्यक्ति द्वारा जब किसी वस्तु को देखकर या स्पर्श कर ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो वह सीखना क्या कहलाता है? वह कहलाता है प्रत्यक्षात्मक सीखना दोस्तों। ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन सत्ताईस, सीखने की आयु मानी जाती है, सीखने की आयु एक से पांच वर्ष मानी जाती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, एक विद्यार्थी कारण एक विद्यार्थी कारण परिणाम का संबंध समझ चुका है, वह किस शैक्षिक उद्देश्य की प्राप्ति पर पहुंच चुका है? किस पर? अवबोध पर दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन उनतीस, अनुकरण को कहा जाता है, कहा जा सकता है क्या? शिक्षा का प्रारंभ। अनुकरण को शिक्षा का प्रारंभ। क्वेश्चन तीस, जिसमें शिक्षण पद्धति व संचार को नहीं टाला जा सकता, जिसमें शिक्षण पद्धति व संचार को नहीं टाला जा सकता वह अधिगम है दोस्तों, ब ऑप्शन। क्वेश्चन इकतीस है, अधिगम वक्र द्वारा सीखने की मात्रा, गति और उन्नति की सीमा का ग्राफ पर प्रदर्शन करते हैं। यह कथन किसका है? यह कथन है गेट्स व अन्य का। ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन बत्तीस, जब सीखने की प्रक्रिया में प्रगति एक समान रहती है तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं सरल रेखीय वक्र। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन तैतीस, जब प्रगति की दर में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो इस वक्र को कहते हैं, इस वक्र को क्या कहते हैं? शून्य त्वरित वक्र कहते हैं। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन चौंतीस, सीखने की गति आरंभ में तीव्र व धीरे धीरे मंद होती जाती है, इसे हम क्या कहेंगे? इसको कहेंगे उन्नतोदर वक्र, उन्नतोदर वक्र दोस्तों। क्वेश्चन पैंतीस, आरंभ में सीखने की गति मंद और बाद में तीव्र हो जाती है, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं आरंभ में सीखने की गति मंद बाद में तीव्र, नतोदर वक्र। ऑप्शन है आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, उन्नतोदर तथा नतोदर वक्रों के मिश्रित रूप को कहते हैं, क्या कहा जाता है? मिश्रित वक्र कहा जाता है। ऑप्शन बी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, जब सीखने की क्रिया में बिल्कुल उन्नति नहीं होती है तो इसे कहते हैं, क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पठार। ब ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, सीखने की प्रक्रिया की एक प्रमुख विशेषता पठार है। ये उस अवधि को व्यक्त करते हैं जब सीखने की क्रिया में कोई उन्नति नहीं होती है। ये कथन किसका है? ये कथन है रोस का। किसका है? रोस का दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, सीखने के पठार के कारण है, सीखने का पठार है, इसका कारण क्या होता है दोस्तों? क्यों आता है पठार? क्यों आता है? थकान से, दूषित वातावरण से और कार्य की जटिलता से, तीनों रूपों से आ सकता है। तो उपरोक्त सभी, ऑप्शन दस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस है, सीखने के पठारों का निराकरण क्या है? सीखने के जो पठार है इनका निराकरण क्या है? प्रेरणा, उचित विधियों का प्रयोग, उपयुक्त वातावरण, तीनों है आपके ये, तो उपरोक्त सभी, ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन इकतालीस, संरचनात्मक सिद्धांत के प्रवर्तक है कौन? जेरोम ब्रूनर, संरचनात्मक सिद्धांत के प्रवर्तक। क्वेश्चन बयालीस, संरचनात्मकता से तात्पर्य है, संरचनात्मकता ज्ञान की संरचना, संरचनात्मकता होती है। क्वेश्चन तैंतालीस, अधिगम होता है सक्रिय रहकर, सही है पहला ही, अधिगम सक्रिय रहने से होता है दोस्तों। क्वेश्चन चवालीस, चवालीस नंबर क्वेश्चन है, अर्ध नहीं ये अर्थपूर्ण है। अर्थपूर्ण अधिगम की महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, शारीरिक, मानसिक, भावात्मक या कोई नहीं। अर्थपूर्ण अधिगम की महत्वपूर्ण प्रक्रिया मानसिक होती है, ब ऑप्शन। क्वेश्चन पैंतालीस, अधिगम का मुख्य घटक है अभिप्रेरणा। अधिगम का मुख्य घटक अभिप्रेरणा होती है। क्वेश्चन छियालीस, अधिगम, अधिगम तुरंत हो जाता है? नहीं, अधिगम में समय लगता है, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सैंतालीस, अधिगम में सबसे पहली भूमिका होती है किसकी? आत्मीकरण की दोस्तों, ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन अड़तालीस है, अधिगम का प्रमुख उद्देश्य होता है, अधिगम का प्रमुख उद्देश्य होता है क्या?
ये रहा, भविष्य में किसी कार्य में सहायक होना मुख्य उद्देश्य होता है दोस्तों, अधिगम का मुख्य उद्देश्य। अगला क्वेश्चन, यदि ज्ञान को एक संरचनात्मक प्रतिमान में न प्रस्तुत किया जाए तो वह शीघ्र ही विस्मृत हो जाएगा, भूल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पचास है, छात्र समूह में चर्चा कर समस्या का हल निकाले, शिक्षक सुविधा प्रदाता की भूमिका में हो। यह उपागम क्या होता है? यह होता है निर्मितवाद उपागम दोस्तों, स ऑप्शन। क्वेश्चन इक्यावन, कबीर के दोहे याद कर लेने पर भी एक बालक की रहीम के दोहे याद करने की शक्ति में सुधार नहीं होने का निम्न में से प्रमुख कारण कौन सा है? कौन सा है? शून्य स्थानांतरण हो रहा है उसके। क्वेश्चन बावन, निम्न में से कौन सा विकल्प मानसिक विकास के साथ संबंधित नहीं है? पहला, दूसरों पर निर्भरता कोई मानसिक विकास से जुड़ी हुई चीज ही नहीं है। मानसिक क्रियाओं की तीव्रता है, कल्पना की सजीवता है, सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता है, तो ऑप्शन है सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन तिरपन, निम्न में से कौन सा कारण बालक के स्वस्थ भावात्मक विकास में सहायक नहीं है? पहला, बालक के कार्यों को सामाजिक स्वीकृति मिलना, यह तो है। परिवार एवं विद्यालय में संवेगों का दमन, यह नहीं है आपका। दमन तो कहीं पर भी नहीं किया जाना चाहिए। और दूर रही बात, सभी क्लासें आपको कहां मिलेगी, जो ये क्वेश्चन है इनकी अधिगम की दो क्लासें लेकर आऊंगा, एक जो अधिगम है उससे रिलेटेड, एक अधिगम के सिद्धांतों से रिलेटेड क्वेश्चनों की क्लासें। प्लेलिस्ट बनी हुई है सीडीपी डैश शिक्षा मनोविज्ञान प्रश्न उत्तर के नाम से, वहां पर दोस्तों सभी क्लासें मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन, साइकिल चलाने वाला स्कूटर चलाना शीघ्र ही सीख लेता है क्योंकि वहां पर धनात्मक स्थानांतरण होता है दोस्तों। क्वेश्चन छप्पन पचपन है, पावलोव के अनुबंधन प्रयोग में केवल ध्वनि के उपस्थित करने पर होने वाली अनुक्रिया को कहते हैं। जब ध्वनि अनुप-, ध्वनि उपस्थित की जाती है तब उसको कहते हैं अनुबंधित अनुक्रिया। ब ऑप्शन यहाँ पे। क्वेश्चन छप्पन, बालक को सामाजिक व्यवहार की शिक्षा दी जा सकती है कहां पर? विभिन्न सामाजिक क्रियाओं से। ऑप्शन ब सही रहेगा। क्वेश्चन सत्तावन, क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत का शिक्षकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा निहितार्थ है? विद्यार्थियों को पर्याप्त अभ्यास करवाना चाहिए, उचित व्यवहार को पुनर्बलन दिया जाए। क्रिया प्रसूत अनुबंधन की बात हो रही है तो ये रहा, उचित व्यवहार को पुनर्बलन दिया जाए, ब ऑप्शन आपका। क्वेश्चन अठावन, निम्नलिखित में से अधिगम को अभिप्रेरित करने का कौन सा तरीका कम से कम काम में लाना चाहिए? पुरस्कार वाला, सबसे कम में काम लीजिए। मिलजुल कर काम करने की प्रवृत्ति, प्रवृत्ति को रोचक बनाना, बच्चे के अनुभवों से जुड़ना, जोड़ना, ये काम में लीजिए। क्वेश्चन उनसठ, यदि गणित का अधिगम भौतिकी के अधिगम में सहायक हो तो ये क्या होगा? ये सकारात्मक स्थानांतरण होगा। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन साठ, निम्न में से कौन सा कथन अधिगम की प्रक्रिया को उचित ढंग से प्रस्तुत करता है? पहला, व्यवहार में परिवर्तन, पहला ये आपका ऑप्शन है यहां पे सही रहेगा। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अधिगम का संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत निम्न में से किसने प्रतिपादित किया? संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत किसने दिया था? पावलोव ने। तो यह रहा I P Pavlov, the option. Question बासठ है, पावलोव के शास्त्रीय अनुबंधन में, पावलोव के शास्त्रीय अनुबंधन में सबसे पहले ध्वनि फिर भोजन आता है। पहले भोजन गलत, पहले ध्वनि तत्पश्चात भोजन, यह रहा आपका, पहले ध्वनि तत्पश्चात भोजन प्रस्तुत किया गया। क्वेश्चन तिरसठ, अनुबंध के गोचर की शुरुआत किसके द्वारा की गई? अनुबंध के गोचर की शुरुआत की थी पावलोव ने, द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन चौसठ, अधिगम सर्वोत्तम होगा जब, कब? जब अभिप्रेरणा होगी, स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन पैंसठ, निम्न में से कौन मनोवैज्ञानिक नहीं है? जॉन डीवी मनोवैज्ञानिक नहीं है, वाटसन हल स्किनर मनोवैज्ञानिक है आपके, ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन छियासठ, पावलोव के अनुबंधन प्रयोग में भोजन के पूर्व उपस्थित ध्वनि को क्या कहते हैं? भोजन के पूर्व जो ध्वनि उसको कहते हैं अनुबंधित उद्दीपक, ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन सड़सठ, बालकों में प्रभावी अधिगम हेतु निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे कम महत्व रखता है? प्रभावी अधिगम हेतु अधिगम के शारीरिक आधार, अधिगम के अभिप्रेरणात्मक आधार, अधिगम के बौद्धिक आधार, अधिगम के दार्शनिक आधार। सबसे कम महत्वपूर्ण है द वाला, दार्शनिक आधार वाला। क्वेश्चन 68, उद्दीपक उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य साहचर्य स्थापित करने वाले प्रक्रम को कहते हैं, क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन 69, एक बच्चा जिसकी उपलब्धि छठी कक्षा तक अच्छी थी, सातवीं कक्षा से उसकी उपलब्धि बहुत कम रहने लगी, तो वह है कैसा है? शैक्षिक दृष्टि से पिछड़ा हुआ। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सत्तर, आप अपने जूते एक रैंक पर रखते हैं, उस रैंक को उस स्थान से हटा दिया, फिर भी आप जूते रखने उसी स्थान पर जाते हैं जहां पहले रैंक रखी थी। ऐसा होने का कारण क्या है? क्योंकि उस जगह से आपका अनुबंध हो गया है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन इकहत्तर, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से क्रिया के लिए अंतर्दृष्टि की आवश्यकता होगी किसके लिए? पहले इतिहास की तिथियां याद करना नहीं, दो चार पाँच दस ग्यारह बाईस तेईस छियालीस, इन अंकों के संबंध का पता लगाना, इसमें क्रिया के लिए अंतर्दृष्टि की आवश्यकता है, तो वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन बहत्तर, आप घोड़े को पानी के पास ले जा सकते हैं पर उसे पानी पीने को बाध्य नहीं कर सकते। इस कहावत की पुष्टि सीखने के नियम से होती है। किस नियम से? तत्परता का नियम, बहुत इंपॉर्टेंट नियम है दोस्तों। तत्पर होगा तभी पानी पिएगा। आप पढ़ने तो बैठ सकते हैं लेकिन आप पढ़ते नहीं हैं। जब ही पढ़ेंगे जब आप तत्पर होंगे पढ़ने के लिए। और मेरे को पता है नहीं पढ़ रहे हैं अभी क्योंकि सामने भर्तियां नहीं है। एक ctet की तैयारी तो आप कर सकते हैं और उसके अलावा आप किसी की तैयारी नहीं कर रहे हैं, तो ये गलत बात है। बड़ी भर्तियां देखने को मिलने वाली है अगले छह महीनों के अंदर, इसलिए तैयारी में लगे रहे। आपको जिस भी सब्जेक्ट और जिस भी टॉपिक की दिक्कत है कमेंट करके बताइए, थ्योरी प्लस क्वेश्चन लेकर आ जाऊंगा। आगे चलिए, संरचनात्मक अधिगम के लिए यह आवश्यक है कि क्या आवश्यक? शिक्षक उचित रूप से ज्ञान प्रदान करें, विद्यार्थियों के समूह बनाकर कार्य सौंपा जाए, विद्यार्थी पूर्व ज्ञान व नवीन ज्ञान की अंतःक्रिया करें। तीनों सही है तो उपरोक्त सभी, द ऑप्शन. अगला क्वेश्चन, संरचनात्मक अधिगम सिद्धांत जोर देता है किस पर? विद्यार्थियों के द्वारा नवीन ज्ञान की संरचना पर। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन पचहत्तर, आधुनिक अभिकर्मित अनुदेशन की उत्पत्ति का कारक। आधुनिक अभिकर्मित अनुदेशन की उत्पत्ति का कारक ये रहा अधिगम का मनोवैज्ञानिक व तकनीकी दोस्तों, दोनों है ये। क्वेश्चन छिहत्तर, लघुपदु के सिद्धांत का संबंध है किससे? लघुपदु के सिद्धांत का संबंध है रेखीय अभिकर्मित से। ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन सतहत्तर, किसको प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया माना है? प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया है अधिगम, ब ऑप्शन। मित्रों अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक बनता है दोस्तों, हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए लाइक करें, अपने मित्रों तक शेयर करें और जो भी नए साथी जुड़ रहे हैं ना वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।